Hello guys, Mr Shine YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। गाइस आज के वीडियो में आपको 12 वोल्ट का Cooler Waterpump बनाकर दिखाने वाला हूँ। गाइस इसका जो लुक है यहाँ पे आप देख सकते हो कितना जो है मस्त लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि इसको हम लोग मार्केट से परचेज किए हैं, बट गाइस इसको जो है हमने घर पे बनाया है। और गाइस ये केवल 12 वोल्ट से ऑपरेट होता है, तो इसको आप कोई सा भी 12 वोल्ट वाले कूलर में भी इजीली यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको एसी कूलर में यूज़ करना है तो उसके लिए भी मैंने वीडियो में बताया है कि आप कैसे जो है डायरेक्टली एसी कूलर में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी लाइट वेट है और काफ़ी मस्त है, काफ़ी कम वोल्ट से जो है चलता है, आपकी बिजली को भी बचाएगा और आपके पैसे को भी बचाएगा। तो आज की इस वीडियो में जो है हम लोग इसी waterpump को बनाने वाले हैं, तो वीडियो कंप्लीट वॉच कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट के चलिए इसको हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गाइस कूलर का waterpump बनाने के लिए सबसे पहले हमें DC motor की जरूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पे मेरे पास तीन DC motor है। यहाँ पे जो पहला मोटर है ये सेवन सेवन फाइव DC motor है एंड जो दूसरी मोटर है ये जो है पाँच सौ पचपन DC motor है और जो छोटा सा मोटर दिख रहा है आपको ये तीन सौ अस्सी DC motor है। तीनों जो मोटर है बारह वोल्ट के बैटरी से चलती है और तीनों का जो स्पीड है काफ़ी बढ़िया है। आप तीनों में से कोई सा भी मोटर जो है इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। तो जो सेवन सेवन फाइव मोटर है काफ़ी साइज में बड़ी है, तो इसका जो है मैं यूज़ नहीं करने वाला हूँ। और जो तीन सौ अस्सी DC motor है ये छोटा है बट इसका स्पीड बहुत बढ़िया है, तो इसका भी हम लोग इसके अंदर यूज़ नहीं करने वाले हैं। हम जो यूज़ करेंगे वो five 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 DC motor use करने वाले हैं इसके अंदर। इसका जो स्पीड है बहुत ही बढ़िया है, तो इस waterpump में जो है हम लोग इसी मोटर का यूज़ करने वाले हैं। उसके बाद गाइस हमको PVC Pipes जो है कुछ इस प्रकार का एक छोटा सा पीस कट कर लेना है। और इसकी अगर मैं चौड़ाई की बात करूं तो यहाँ पे जो है ऑलमोस्ट डेढ़ सेंटीमीटर का है। और आपको जो है इसकी जो मोटाई है इतना लेना है कि जो मोटर है इसके बराबर हो या फिर थोड़ा सा बड़ा हो। तो इस प्रकार से आपको भी एक छोटा सा पीस जो है कट कर लेना है। एंड इसको दोनों साइड को पैक करने के लिए हमको दो ढक्कन की जरूरत पड़ने वाली है। तो मैं PVC Pipe के सीट से जो है दो ढक्कन इसका कट कर लेता हूँ। अब उसके बाद गाइस जो है छोटा वाला है इस पर हमको जो है एम्पलर इसका बनाना है। तो सबसे पहले हमको इस पर जो है लाइन ड्रा करना पड़ेगा। तो गाइस सबसे पहले हमको जो इसका सेंटर पॉइंट है यहाँ पे मार्क लगा के हमको जो है आठ लाइन इसके ऊपर ड्रा कर देना है इस प्रकार से। उसके बाद गाइस मैंने यहाँ पे आठ जो है छोटे-छोटे इस प्रकार के पीसेस कट कर लिए हैं। और इसकी अगर मैं लंबाई की बात करूँ तो लंबाई डेढ़ सेंटीमीटर है। एंड इसकी अगर मैं चौड़ाई की बात करूँ तो यहाँ पे केवल एक सेंटीमीटर का मैंने चौड़ाई जो है इसका रखा है। अब इसको जो है इन सभी पीस को जो है इसके ऊपर इस प्रकार से जो है चिपका देना है सुपर ग्लू की मदद से। चलिए सभी पीस को जो है बारी बारी से इसके ऊपर हम लोग चिपका लेते हैं।
तो फाइनली गाइस यहाँ पे जो है सारे जो है छोटे छोटे पीस मैंने इसके ऊपर चिपका दिया है। अभी जो हम लोग का एम्पलर बनकर रेडी हो गया है। अभी क्या करेंगे कि इसको हम लोग एरल डाइट से अच्छी तरह से इस पर चिपका देंगे। उससे पहले हमको इसके सेंटर में एक होल कर देना है शाफ्ट के बराबर मोटर के, ताकि जो है इसके अंदर हम लोग अपना जो मोटर अच्छी तरह से पैक कर सकें। गाइस यहाँ पे मैंने शाफ्ट के लिए होल कर दिया है। उसके बाद जो है मैं यहाँ पे जो है एरल डाइट का यूज़ करने वाला हूँ इसको जो है अच्छी तरह से चिपकाने के लिए। उसके बाद गाइस जो है वाला ढक्कन है, इसको भी जो है हमको इसके बीच में इस प्रकार से लगा के अच्छी तरह से जो है इसके ऊपर हम लोग को चिपका देना है। कोई भी लीकेज यहाँ से न रहे। यहाँ पे भी हम लोग चिपकाने के बाद एरल डाइट का यूज़ करेंगे। अब उसके बाद गाइस यहाँ पे जो मोटर का ए वाला पार्ट है इसके बराबर जो है हमको इसके सेंटर पॉइंट में होल करना है। एंड उसके बाद हाफ इंच का आपको कनेक्टर ले लेना है इस प्रकार का। इसको जो है हमको यहाँ से थोड़ा सा कट कर देना है। एंड कट करने के बाद इसको भी जो है इसके ऊपर यहाँ पे फिक्स करना है। तो उसके लिए अभी यहाँ पे भी हमको कटिंग करना है। चलिए फटाफट से यहाँ पे हम लोग कटिंग कर लेते हैं। गाइस यहाँ पे जो है इस प्रकार से मैंने होल कर दिया है। एंड यहाँ पे इसको जो है मैंने कट कर लिया है। अब इसको जो है इसके ऊपर इस प्रकार से रख के इसको सेंटर में हम लोग को सुपर ग्लू की मदद से अच्छी तरह से इस पर चिपका देना है। तो गाइस यहाँ पे जो है मैंने इसको इस प्रकार से चिपका दिया है। एंड यहाँ पे मैंने एक और जो है इस, इस प्रकार का रेक्टेंगुलर शेप का मैंने पीस ले लिया है। ये जो है इसको पहले हमको यहाँ पे इस प्रकार से मोटर में लगा देना है, कुछ इस प्रकार से। आपको भी इतना बड़ा जो है कट कर लेना है। मैं वीडियो में आगे बता दूंगा कि मैंने ऐसा क्यों कट किया है। उसके बाद जो ए वाला पार्ट है इसको भी इसके ऊपर इस प्रकार से रख के सुपर ग्लू से दोनों को जो है अच्छी तरह से चिपका देना है। चलिए फटाफट चिपका लेते हैं। अब गाइस जो है हम लोग का एम्पलर है इसको भी इसके ऊपर इस प्रकार से जो है हमको अच्छी तरह से इसके अंदर बैठा देना है और इसको भी जो है सुपर ग्लू से अच्छी तरह से इसी पे चिपका देना है। उसके बाद गाइस मैंने यहाँ पे पीछे का एक ढक्कन कट कर लिया है। इसको जो है इसके सेंटर पे कुछ इस प्रकार से मिला के अच्छी तरह से चिपका देना है कि यहाँ से कोई लीकेज ना हो, ये बात का आपको ध्यान रखना है। तो चलिए इसको सुपर ग्लू से अच्छी तरह से जो है हम लोग इसी पे चिपका देते हैं। उसके बाद गाइस मैंने यहाँ पे पाइप को गर्म करके कुछ इस प्रकार का शेप बना दिया है। यहाँ पे अब इसको मैंने दो जो है इस प्रकार का शेप बनाया है। अब इसको जो है हमको यहाँ पे पीछे की साइड में लगाना है इसके इस प्रकार से, और लगाने के बाद जो है हमको अच्छी तरह से यहाँ पे सुपर ग्लू की मदद से चिपका देना है कि थोड़ा सा भी जो है पानी इसके मोटर के अंदर ना जाए। तो चलिए फटाफट से हम लोग चिपका लेते हैं। उसके बाद गाइस चलिए इसके अंदर सबसे पहले हम लोग वायर कनेक्ट कर लेते हैं। तो इसके अंदर मैं कॉपर का वायर यूज़ करने वाला हूँ।
उसके बाद गाइस जो पीछे का ढक्कन है इसमें मैंने दो इस प्रकार का होल कर दिया है। जो हम लोग का वायर है इस होल में से जो हम लोग इस प्रकार से बाहर की साइड में पास कर लेंगे। उसके बाद गाइस अब पीछे वाला जो ढक्कन है इसको भी इस प्रकार से जो है इसके ऊपर चिपका के सुपर ग्लू से अच्छी तरह से टाइट कर देना है। तो फाइनली गाइस यहाँ पे जो है कंप्लीट हो चुका है। अब गाइस यहाँ पे जो एक्स्ट्रा यहाँ पे बचा हुआ है इसको हम लोग अच्छी तरह से कट करके सैंड पेपर से इसको घिस के अच्छी तरह से जो है स्मूथ बना लेंगे। तो इसको हम लोग बाद में करेंगे, सबसे पहले इसके आगे का भी हम लोग ढक्कन जो है इसके ऊपर लगा लेते हैं। तो ये जो है इसके आगे काफ़ी मस्त तरीके से जो है बैठ जाएगा इस प्रकार से। तो इसको बैठाने के लिए सबसे पहले हमको जो है ये पाइप आउटलेट वाला है यहाँ के लिए यहाँ पे हमको कटिंग करना पड़ेगा थोड़ा सा, तो इसको हम लोग कटिंग कर लेंगे। और गैस इसके पीछे जो है हम लोग यहाँ पे एक ढक्कन लगा के उसमें जो है जाली बना देंगे। तो चलिए फटाफट से पहले इस पर हम लोग वर्क कर लेते हैं, बाद में इसको जो है चिपका देंगे और सभी को अच्छी तरह से स्मूथ बना देंगे। तो गाइस यहाँ पे जो है मैंने इसको अच्छी तरह से स्मूथ कर दिया है, यहाँ पे आप देख सकते हो। और जो सामने वाला है इस पे मैंने इस प्रकार से जो है इसमें होल कर दिया है जो वाटर है अंदर जाने के लिए। अब जैसे यहाँ पे हम लोग इसको अटैच करते हैं, अब यहाँ पे इसका आप लोग देख सकते हो बिल्कुल जो है मार्केट जैसा waterpump बन के रेडी हो गया है, जिस हिसाब से कूलर में लगता है। अभी इसको हमको पेंट करना है, तो चलिए फटाफट से इसको हम लोग पेंट करके बाद में यहाँ पे जो है इसको हम लोग इस प्रकार से चिपका देंगे। तो चलिए सबसे पहले जो है फटाफट से इस पर पेंट कर लेते हैं। तो फाइनली गाइस इसको जो है हमने पेंट कर दिया है। जो सामने का ढक्कन है इसको मैंने वाइट किया है एंड जो पीछे का ढक्कन है इसको मैंने ब्लैक किया है। अब जो है दोनों को इस प्रकार से आपस में रख के चिपका देना है सुपर ग्लू की मदद से। तो फाइनली गाइस अब आप यहाँ पे इसका लुक देख सकते हैं, क्या ही जो है खतरनाक लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि इसको हम लोग मार्केट से परचेस किए हैं, बट गाइस इसको जो है हमने घर पे बनाया है, देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है। अब चलिए फटाफट से इसकी हम लोग टेस्टिंग करते हैं। तो इसमें जो वायर है इसको आप कोई सा भी प्लस और कोई सा भी माइनस में इसको ऐड कर सकते हैं। ये जो है दोनों साइड बराबर पानी देगा, इस बात का आपको टेंशन नहीं लेना है। तो चलिए फटाफट से अब इसकी हम लोग टेस्टिंग करते हैं। तो गाइस इस waterpump को मैं 12 वोल्ट के बैटरी से चलाने वाला हूँ। ये जो बैटरी है मैंने खुद बनाया है और ये जो waterpump है पूरी तरह से जो है एयर टाइट है, इसके अंदर हवा नहीं जाएगा, मोटर जो हम लोग का सेफ है। यहाँ पे जो हम लोग ने पीछे का कवर बनाया है एंड यहाँ पे आप दोस्तों पीछे हवा भरा है तो इसलिए जो है पीछे का पार्ट डूब भी नहीं रहा है। इसको हम लोग को जहाँ लगाना है इस प्रकार से नीचे के साइड में हम लोग को किसी भी स्क्रू की मदद से कस देना है। अब जैसे ही मैं यहाँ पे जो है वायर कनेक्ट करता हूँ, यहाँ पे जो हम लोग का waterpump है ऑन हो चुका है। अभी इसके अंदर थोड़ा सा पानी भरेगा, अभी थोड़ा थोड़ा एयर है। तो यहाँ पे आप देखते हो जैसे ही इसके अंदर पूरी तरह से जब पानी भर जाता है तो अब इसका आप प्रेशर देख सकते हो कितना अधिक है कि हम लोग को कितना ऊपर तक यहाँ पे ऑलमोस्ट 5 से 6 फीट ऊपर तक जो है पानी को फेंक रहा है। आप एक अनुमान लगा सकते हैं कितना ऊपर तक जो है पानी को फेंक रहा है और काफ़ी बढ़िया चल रहा है और इसका प्रेशर जो है बहुत अधिक है। यहाँ पे मैं आपको चेक करके दिखा दे रहा हूँ। और गाइस यहाँ पे कोई भी वीडियो में फेक नहीं है, आपके सामने सारी सारी लाइव वीडियो चल रही है। एंड यहाँ पे इसका आप प्रेशर देख सकते हो कितना अधिक है।
तो गाइस अब इसको जो है आप किसी भी waterpump में इजीली यूज़ कर सकते हैं, चाहे waterpump डीसी हो या एसी। आगे मैं बता रहा हूँ कि आपको एसी में कैसे यूज़ करना है। तो गाइस ये जो waterpump है ये जो है डीसी बन के रेडी हो गया है। अगर हमको एसी से चलाना है सबसे पहले आपको 12 वोल्ट का कोई सा भी अडाप्टर ले लेना है या फिर आपको एक ट्रांसफार्मर ले लेना है जो कि डायरेक्टली एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देगा। उस हिसाब से आप इसको जो है डायरेक्टली एसी में भी यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड ये जो cooler waterpump है आपको कैसा लगा? इसको जो है मैंने अलग-अलग तरीके से आपको टेस्ट करके दिखा दिया है और इसका जो प्रेशर है आपको मैंने दिखा दिया है, बहुत ही बढ़िया है। जितना रहना चाहिए कूलर के waterpump का उतना जो है प्रेशर है। आप इसे इजीली जो है अपने सारे काम कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ।